डायरेक्टर Subhash Ghai की फिल्म khalnayak ने 1993 में बहुत बड़ा बवाल किया। फिल्म का गाना चोली के पीछे क्या है, ये उस वक्त बहुत बड़ी वजह थी। हाँ, पता है सेंसर बोर्ड ने इस गाने को वल्गर नहीं कहा, पर काफी लोगों ने इस गाने को लेकर सवाल उठाए। वैसे ये गाना गाया है Alka Yagnik और ईला अरुण ने। Alka Yagnik ने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि उस दौरान वो इंडस्ट्री में नई थी और म्यूजिक कंपोजर लक्ष्मीकांत प्यारेलाल के साथ काम करना कोई आम बात नहीं थी। अब फिल्म से जुड़ी जो भी खबर आ रही है वो तो सुनने में यही आ रही थी, पर उन्हें असल में झटका तब लगा जब वो स्टूडियो में पहुंची। अलका को गाने के लिए जो लाइंस मिली थी वो थी, चोली में दिल है मेरा, चुनरी में दिल है मेरा। फिर जो खबरें आ रही थी ये गाना अश्लील है एंड ऑल, उसका अंदाजा उन्हें स्टूडियो में हुआ, क्योंकि उन्हें मिली अपॉर्चुनिटी से वो इतनी खुश थी कि उन्होंने इस बात पर पहले ध्यान ही नहीं दिया। पर ये बात पता चलने के बाद ना उनकी राय वही थी, ये गाना बिल्कुल भी अश्लील नहीं है। गाना काफी नॉटी है और उसे क्यूट तरीके से पिक्चराइज किया गया है। वैसे इस गाने का किस्सा यहाँ खत्म नहीं होता। हमारी जो नीना गुप्ता जी है, फेमस एक्ट्रेस, जिनकी बेटी की शादी में उन्हीं की चर्चा हो रही थी, वो भी इस गाने में माधुरी के साथ नजर आई थी। तो उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा था कि जब वो सेट पर गई थी तब काफी टेंशन में थी, क्योंकि माधुरी जैसी ट्रेन्ड डांसर, ऊपर से सरोज खान, Subhash Ghai, मतलब प्रेशर पर प्रेशर। फिर सरोज खान से उनकी मुलाकात हुई तो सरोज खान ने कहा, तुम्हें इस गाने को लेकर कौन से स्टेप्स आते हैं, मुझे करके दिखाओ, फिर मैं उसे सही करती हूँ और इस गाने में मैं तुम्हें ढाल देती हूँ। ये सुनने के बाद नीना काफी रिलैक्स हुई और जैसा जैसा सरोज जी ने कहा उन्होंने वैसे वैसे फॉलो किया। पर नीना की ख्वाहिश तो अधूरी रह गई। दरअसल उनका कहना था कि उन्हें किसी फिल्म के लिए जब फिल्म फेयर अवार्ड मिला था तब उन्हें ऐसा लगा था कि एक दिन बाकी सेलिब्रिटीज की तरह वो भी चोली के पीछे क्या है गाने पर डांस करेंगी और वो डिमांड करेगी कि इस गाने के लिए उन्हें सरोज खान ही चाहिए। पर ये ख्वाहिश पूरी हो उससे पहले ही सरोज खान जी की मौत हो गई। इसी वजह से नीना का ये सपना अधूरा रह गया। खैर कोई बात नहीं, पर इससे भी कुछ बढ़िया khalnayak पार्ट 2 में देखने को मिल सकता है, जिसे Subhash Ghai ही डायरेक्ट करने वाले हैं। तो दोस्तों, आप कितने एक्साइटेड हो फिल्म khalnayak 2 के लिए, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं।